चक्क वियूं या चक्क वियूं भडवान बुद्ध का एक नाम है चक्क वियूं यानि कि जो चक्क के ग्याता है बाद में इसको चक्र वियूं किया गया यानि कि ये एक घेरा बंदी करके ऐसा बताया गया मगर असली जो है वो चक्र वियू है वियू का मतलब होता है ग्याता जानकार और चक माने जो चक्र की जानकारी धम चक्र की जानकारी उन्होंने ली थी उसकी वज़े से उनको चक्र का ग्याता बोलते है चक्र वियू बहुत प्रमुख नाम है भगवान बुद्ध के हजारों नाम है उनमेंसे एक नाम है क्योंकि धम चक पवत्तन दिन आता है धम चक पवत्तन दिन होता क्या है भारत में जुलाई के महिने में या अगर पुराने पाली के हम जो नाम है महिनों के महा के तो उसमें आसार रह, आसार रह बोलते हैं, आसार माने तो होता है भहुत घंगोर बारिस, और आसार रह का मतलब है कि वो महिना जिसमें घंगोर बारिस होती है, वो आसार में आती है, तो आसार में जब पूरन चंदिमा होता है, पूरन चंद होता है, पूरन चंद होता है, य के लगातार तीन महिने तक बिक्कु सारे के सारे वसावास करते हैं और चौथे महिने में वो अपने समय के नुसार, अपने एक्छा के नुसार, अपने काम के नुसार पवार्ना करते हैं, दुवारा पढ़ाने के लिए निकल जाते हैं पूरे देश के अंदर तो इस दिन का इतना महत्व पूरे विस्व में क्यों है धम चक परवतन दिवसो का या धम चक परवतन या धम चक परवतन दिन इसको कुंडली जागरन दिवसी बोलते हैं उस दिन कुंडली जागरत होती है या इसको गुरु भी बोलते हैं गुरु वार का दिन या गुरु पूर्णिमा भारत में आज के समय में ये गुरु पूर्णिमा के नाम से मशूर है क्योंकि जगत गुरु जो रहे हैं पूरे विस में वो सिर्फ एक बुद्ध है क्योंकि बुद्ध सारे जगत में वो जानकारी लेके आए जो जानकारी पहले से थी नहीं और जो जानकारी आज तक बदली नहीं और समभबत है जब तक मनुष से रहेगा तब तक वो जानकारी बदलेगी नहीं क्योंकि उन्होंने सारी जानकारी मनुष से के सुख और दुख से सम्मंदित और उसका जो software है और जो उसका hardware है यानि जो उसका सरीर, उसका हार्डवेर, और जो उसका मन है, उसका सॉफ्टवेर, और जो उसका प्रोसेसर है, उसका ब्रेन, इसके वारे में सारी जानकारी उन्होंने खोजी थी, और उन्होंने कहा था कि मैं एक सब्द भी बहार का नहीं बताऊंगा, जो मैंने अनुभब क या है वह मैं बतामगर वही नोंने जीवनवर बताया। इसलिए वो जानकारी कटती नहीं है। उस जानकारी को बदल-बदल के, लोगोंने मिक्स करकर के, अपने नाम से दायमाईची उसमें डाल डूल के, और यहां तक की भारत के अंदर बुद्ध की सारी सिक्षा वो खतम करके, उस सारी जानकारी को अपने नाम से लोगों ने प्रजशित किया, उसको अस्तमाल किया आज भी कर रहे हैं। वो अलग बात है, इससे बुद्ध को कोई फरक नहीं पड़ता। तो यह जो धंचक्व पवत्तन दिवस है, इसलिए इसको गुरु पूर्णमा या आसारी गुरु पूर्णमा भी बोलते हैं, और ये सभी लोगों में बड़े धूम दाम से मनाई जाती हैं। आप भी उस दिन जो आपके गुरु हैं, चाहें वो भिकुनी हैं, चाहें कोई टीचर आपको पढ़ाता है, या जो टीचर से आपको लगता है कि इसने आपको बहुत अच्छे तरह से बिना भेद भाव को पढ़ाया है, या जहां से आपने सिक्षा ली है, या जो आपके माता-पिता भी गुरु होते हैं, वो हैं आप उनका अगर आप वर्चुल में जाना चाहते हैं जैसे आज के समय में जो चल रहा है वर्चुल का तो आप उनका फोटो या उनके लिए दो सब्द या उनके लिए एक वीडियो बना कर फेस्बुक पे वार्टसप पे या जहां भी आप डाल सके हमाँ डालें उनक में इसी नाम से जानी जाती है और कोई नाम पूरी दुनिया में भारत के लिए चलता ही नहीं है लाइट ओफ एस्या जो बोलते हैं वो बुद्ध को ही बोलते हैं बुद्ध के हजारों नाम है कुछ मैंने बताए कुछ मैं और आगे बताँ हजारों ही है और सारी दुनिया बोधी रुख के नाम से famous हो गया people का prayer तब तक people के prayer की कोई मानने ता नहीं थी मगर भगवान बुद्ध उसके नीचे बैठे और वहां उन्होंने बोधी को ग्यान को प्राप्त किया क्या ग्यान प्राप्त किया? बड़ा simple सा ग्यान उन्होंने प्राप्त किया एक तो उन्होंने अपनी सारी memory खोल के देख लिए जो human के software में होती है एक उन्होंने human के software से ये देखना शुरू कर दिया कि वो analysis कैसे कर सकते हैं जो सरीर से बाहर की चीज़े हैं या दूसरे के सरीर में या पराणी में उसको कैसे analysis कर सकते हैं तो सारा उनोंने सीखा और तीसरा उनोंने ये सीखा जो सबसे important था कि human का software और human का hardware यानि कि man और सरीर आपस में interlink कैसे हैं और कैसे काम करने हैं कैसे material चुपकता है कैसे दुख सरीर में आता है क्योंकि दुख वो जानते थे सम्मेदनाय आती है वो अचानक telephone सुनके या ख़वर सुनके या कोई घटना सुनके हमारे मन में आ जाती है उस समय भी भगवान ने यही देखा कि कोई मुझे अगर अपसर्द बोलता है तो मेरे अंदर दुख की वेदनाय आती है कोई मेरे पसंसा करता है तो सुख की वेदनाय आती है आखिर काम कैसे करता है अगर वो काम करना जान लेंगे तो फिर वो उसको निकाल भी सकते हैं और वहीं उन्होंने बैसाख पोड़मा की रात को सीखा और किया सारी बुराईया उन्होंने निकाली निकालने के बाद वो उन्होंने अपने सौफ्टर के जितने भी वायरिसिस थे वो सारे वायरिसिस नोने डिलीट करती है नुश्किल तो उनको बहुत हुई क्योंकि ऐसे ऐसी फाइलें थी ऐसी वायरिस थे जो डिलीट होने का नाम नहीं ले रहे थे बनकल उल्टे उन्ही को धंका रहे थे हम तुझे खतम कर देंगे देखेंगे भगवान बुद्ध ने बहुत शान्ती के साथ में और बहुत ही साधना द्रड तपस्चा के साथ में बैठे बैठे उनको डिलीट किया उसको मार सेना बोलते हैं देपुत मार सेना सारी बुराईयों को जो वाइरस के नाम है उस ग्यान को प्राप्ट करने के बाद में भगवान बुद्ध ने साथ हप्पे तक यानि बैसाक पुर्णमा की राथ से लेके साथ हप्पे तक सासत्य और नचाश यानि एक कम पचास 49 डेज 49 डेज तक ये चेक किया के वास्तम में मुझे हुमन के सौफ्ट्वेर गया हुमन के हाड़ विर की जानकारी हुई या नहीं हुई क्योंकि बात ये थी कि इस से ज़्यादा जानकारी कोई और जानता नहीं परत्वी पे और जहाँ जहाँ उन्होंने 6 साल लोगों से सीखा उन्हें भी नहीं जान पे थी नहीं, वो तो सारा वहाँ से सीख के आ चुके थे, तो बताए कौन के जो सीखा है वो है क्या, जानतारी कहां से मिले, कि जो जानतारी प्राप्त की है, वो सबसे परम है, उस्तम है, मनुस्या क बारे में हैं तो साथ हपते तक बुछ चेक करते हैं कैसे चेक करते हैं देखा गिए दुख आया है तो उन्हों देखा दुख आया है क्या दुख डिलीट हुआ देखा डिट हो गया देखा कैसे चीज़े काम कर रही हैं तो लगाता साथ हपते तक वह वहां उस पेड़ के आस सम्यक्सम बुद्धी वाला हो गया यानि कि सम्यक्सम बुद्ध हो गया सही और पूरा जानकार हो गया सम्यक्सम बुद्ध का मतलब होता है सही और पूरा जानकार व्यक्ति तो वो सम्यक्सम बुद्ध हो गया तो उन्होंने लगा कि इतना जो गहरा ग्यान मुझे मिला है क्योंकि साधान विक्ति तो इसको समझ नहीं पाएगा तो किसी को समझाना तो है क्योंकि इसको फैलाना है तो वो अपने जो दो गुरु थे उन गुरु के पास में ढूनने के लिए चल पड़े तो वो अपने गुरू ओंके पास चल पड़े तो उन्होंने सबसे पहले जो अपने गुरू थे आलार कालाम के पास में जाने के लिए देखा मगर उनको जानकारी मिली के आलार कलाम है दुनिया में नहीं रहे तो दूसरे थे उनके गुरू उद्दक रामपुत उद्दक रामपुत के पास जाने के लिए जब वो चले तो उन्हें जानकारी मिली कि उद्दक रामपुत भी नहीं रहे दोनों ही उनके पीछा रहे हैं, दोनों की जैगे नोंने सीखा है मगर जितना उन गुरू को आता था, उतना वो सीख गए थे और सीखने के बाद ये पता चला कि दुख तो अभी दूर हुआ नहीं इसलिए वो वहां से छोड़के फिर आगया आगया तो उन्हें कहा कि अब ये किसको बताया जाए, किसको समझा जाए तो उन्हें याद आया जो अपने पांच साथी थे, जो महानाम, वप, असजी, कॉडिन ने और भद्धी है ये पांचों साथी के बारे में पता किया कि वो किस ओर गए हैं, किस देशा में गए हैं जानतारी हुई कि वो बनारस में गए हैं, यानि जो कासी, सोले जो महाजनपद थे, उनकी जो राजधनी थी यानि जो सोले जनपद रहें उनमे एक कासी रहा है महा जनपद और उसकी जो राजधानी है वो बनारस या सारनाथ या सिंगपुर या वारानसी या इसी पत्तन मिगदाय उस समय इसी पत्तन मिगदाय बोलते थे इसी पत्तन किसली है इसी माने जो इसी होते हैं जो जानका लोग जहां साधना पे पच्छना करते हैं उनको इसी बोलते हैं तो पत्तन का मतलब है कि वहां जो रिवर बह रही है उसका पार्ट तो इसी पत्तन और मिगदाय का मतलब है जो मरग है वहां दोड़ते हैं तो मरग पूर्णुमा से लेके और असाड़ी पूर्णुमा के पहले तक कितने महिने होते हैं तो वो लगाता है क्योंकि 49 डेस तो वो वहां रहे और 14-15 दिन लगाता है चलते रहे तो वहां पहुँचे पहुचने के बाद में एक बड़ा अजीफ सा दृस्से हुआ कि जो उनके पांचो साती थे उन्हें तो पता नहीं कि ये सम्मेक संबुद्ध हो गए हैं या पूरी जानकारी हो गए हैं नहीं तो उन्हें तो उन्हें तो अइसा ही वेवार किया जैसे कि वो छोड़ के आए थे और क्या चोड़ के आए थे क्या उनके मन में थी? कि ये जो सधवत गोटम हैं ये नाला एक आदमी है इसने साधना पूरी तरह से नहीं की ये तो जोड़ू और बटोरू है जोड़ू और बटोरू का मतलब है कि खाना जोड़ने वाला और सामान इखटा करने वाला है तो वो छबी उनके दिमाग में थी तो पांचों ने ये प्रण किया कि सिद्धत गौत्नम जो हमारे पास आएगा तो हम इसकी तरफ ना देखेंगे ना हम बात करेंगे और जो ये पूछेगा हम देखेंगे उससे में क्या होता है पांचों ने निर्ने किया मगर जो सिद्धत गौत्नम यानि जो भगवान बुद्ध जब आ रहे थे तो उनकी चाल में और उनके विक्तित में पैर का धोवन जहाँ पानी बहता है वो वरतन लेके आया कोई तौलिया लेके आया भगवान बुद्ध ने सबसे पहले अपने पैर धोए पैर धोते समय उन लोगों ने उनको यानि भगवान बुद्ध को जो कहा वो आवस कहके या नाम लेके बुराया तो भगवान बुद्ध ने कहा कि आप मुझे आवस ना कहें आवस का मतलब आयुसमान और मेरा नाम भी ना लें क्योंकि अब मैं उस नाम का व्यक्ति नहीं रहा अब मैं सिद्धत गौतम नहीं रहा अब मैं बोधी प्राप्त हो गया अब इससे पहले एक कहानी और भी होई क्योंकि भगवान बुद्ध ने पहली बार अपने आपको बुद्ध जो बताया था वो किसको बताया था उरे वेला में एक उपक आजीवक मखली गोसाल का सिस्वे था उसका नाम उपक था वो जब बुद्ध को देखा उसने तो उसने बुद्ध को देखे का कि आवोस तेरी इंदिया इदिया मसणला सैंसिस तीरे सैंसिस तेरी इदिया तो बड़ी शान्थ है यैशनी कि आंख है, नाख है, कान है जो चेहरे पे चपलता आती है, हाथ परो में चपलता आती हो तो बहुत शान्त है, सादू होगी है बलकुल, सुद्ध हैं और परिसुद्ध हैं, चमक रही है, तेरा गुरू कौन है और तो किस धर्म को मानता है, भगवान गुद्ध ने उत्तर दिया, मैं सबको पराजित करन वाला, सबको जानने वाला हूँ, सभी धर्मों से अलग हूँ, सभी धमों से अलग हूँ, सर्वत्यागी हूँ, यानि सबको त्याग चुका हूँ, छोड़ चुका हूँ, तेरा के छैसे मुक्त हूँ, यानि जो तर्णहा है, जो क्रेविंग है, उसका जो नुक्सान होता ह उससे मुक्त हूँ, मैं अपने आपको जानकर उप्देश करूँगा, यानि मैं अब जो उप्देश करूँगा, लोगों को देश ना करूँगा, प्रीच करूँगा, बताऊँगा, वो जो मैंने सरीर में जाना है अपने आप में, उसको देखके बताऊँगा, उसी को पूर उप्देशक हूँ, इससे पहले किसी ने जो देशना नहीं दिया है, वो देशना मैं देता हूँ अदूंगा, मैं एक सम्यक संबुद्ध हूँ, मैं शांती और निब्बान को प्राप्त हूँ, यानि कि मैंने निब्बान प्राप्त कर लिया है, और मैंने शांती प्राप्त कर लिया है, निब्बान प्राप्त क्या होता है, दो चीजे होती है, एक निर्वत मान और एक होता है निब्बान निर्वत जो बोलते हैं उसको बोलते हैं नीवरत यानि कि जिसका जीवन समाप्त हो जाए और निबान का मतलब है नीबान यानि जिसकी तरकस में कोई वान ना रहे, कोई तरशना ना रहे, कोई दुख ना रहे तो कहते हैं कि मैं निब्बान प्राप्त हूँ या मेरे पास कोई दुख नहीं है धम का चक्का गुमाने के लिए कासियों के सहर में नगर में जा रहा हूँ यानि कि धम का चक्का धम का परवत जो धम का परवतन करने के लिए चक्क को चक्क को गुमाने के लिए धम को सिखाने के लिए अपने पांच साथियों के पास काशियों के नगर जा रहा हूँ इस अंदे हुए लोग मैं अमरत दुन्दुभी बजाओंगा और वो कहते हैं कि यह जो अंदा लोग है जहां लोग पाप इखटा कर रहे हैं इसमें मैं दुदुभी बजाओंगा अमरत पद्गी यानि कि मैं धोल बजाओंगा सच्चाईगा और लोगों को सच सिखाओंगा ताकि लोग अमरत को प्राप कर सकें तो वो जो सिखे है उपक है वो कहता है आवस तु जैसा दावा करता है उससे तो तो अरंत जिन लगता है यानि जो तुने बताया है ये तो सारे गुन जिन के हैं जिन का मतलब है जीते हुएगे जिसने अपने आपको जीत लिया है उसको जिन बोलते है पाली में तो मेरे जैसे आदमी भवान बुद कहते हैं मेरे जैसे आदमी जिनके सारे चित मैल यानि जो चित के मन के मैल हैं जो खतम हो चुके हैं जिसमें सारी बुराईयों को जीत लिया है उपक तो जिन ही होते हैं मैं जिन हूँ तो वो कहते हैं कि हो अच्छी बात है ऐसा कहे कि उपक चला जाता है भगवान बुद्ध वहां अपना प्रिचेस पर कार देते हैं तो ये जो पांच उनके साथी हैं ये पांच उ साथी जब यकिन नहीं करते हैं तो भगवान बुद्ध उनको कहते हैं क्या तुमने मुझे पहले कभी इस बात का दावा करते हुए देखा या इस तरह की बात करते हुए देखा जो मैं आज कर रहा हूँ कि मैं सारे दुखों से मुक्त हूँ और मैं दुखों से मुक्त करने का रास्ता जानता हूँ तो उन्होंने कहा कि नहीं हमने तो ऐसा कभी नहीं देखा और सुना भी नहीं तो कहते हैं कि मैंने दुखों से मुक्त होने का रास्ता प्राप्त कलिया और मैं हो चुका हूँ और इस रास्ते पर आप चल के देखोगे तो आपको भी लाग हुआ क्योंकि मैं इसको जान चुका हूँ और मैं हो चुका हूँ तो सबसे पहले जो कॉडिन ने हैं उसको यकीन आता है और वो पांचो इस बात को यकीन करते हैं वहाँ पर भगवान बुद्ध उनको पहला धम का उपदेश देते हैं जो पूरी दुनिया में धम, चक, पवत्तन के नाम से धम यानि जो प्राय करती नियम है वो चक माने उनका चकर पवत्तन माने जो चालू हो रहता है और दिवस माने उस दिन दिर्श यानि उस दिन से जो चालू हो रहता है उस पर परचन को बताते हैं इसको धम, चक, पवत्तन, सूथ के नाम से भी जानते हैं इसमें चार आरे सत्य बताते हो पहले और चार आरे सत्य में जो परिशानी आती है यानि जो दुख बताते हैं फिर उसका रास्ता बताते हैं ये सारी बातें को बिलाकर बारा है जो बताते हैं तो सबसे पहले चार आरे सत्यों में क्या कहते हैं वो कहते हैं कि दुख है दुख दुख के कारण का निवारण है और दुख के कारण की निवारण का मारग है और वो मारग आगे बताते हैं यानि दुख है दुख है दुख का कारण है कारण का निवारण है और निवारण का मारग है ये चार नोबल टूथ है अरिय सच बोलते हैं अरिय सच क्यों बोलते हैं क इनको जो जान लेता है वो व्यक्ति स्रेष्ट बन जाता है अरिय बनना सुरू हो जाता है और जो इनको नहीं जानता है वो अनरिय रहता है वो स्रेष्ट रही रहेगा अनरिय रहेगा क्यों क्योंकि जब आप समस्या को जानेंगे नहीं तो आपको यह नहीं पता कि करना क्या फिर तो जो कर रहे हैं वो कड़ते रहें तो सबसे पहले भगवान बुद्ध जो घर छोड़ा था जो घर को छोड़े थे वो इसलिए तो छोड़े थे कि दुख है और दुख का कारण उन्हें समझ में नहीं आया कारण समझ में नहीं आया, उसका मार्ग समझ में नहीं आया, उसका रास्ता नहीं आया, तो जो उद्दक के यहाँ और जो अलार कराम के यहाँ जब वो गए थे और उन्हें मेहनत की थी, तो वहाँ उन्होंने दुख का कारण है, कारण का जो मार्ग है, मगर मार्ग का कैसे प जिन्होंने निवारण के मारगो नाकेबद सीखा बण लोगों को जगे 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 साफ करके सिखाया भी और उस जगे को वहाँ लोगों ने विहार बोला और इतने वहाँ विहार बने कि उस जग्या का नामी विहार पढ़ गया मगत से तो वो प्रैक्टिस करा रहे पैतालिस साल तक वो यही काम गतरे कि लोगों को निवारन का मार्ग सिखाते रहे ध्यान, तबस्ना, विपस्ना वही जो परियत्ती है परियत्ती माने जो सिख्षा है वही परियत्ती नों नहीं यहां दी और फिर पटी-पत्ती की, यानि कि उनको सिखाया भी वहाँ वो बाद में सारे-सारे पांचों के पांचों के साथ ही अरत होगी तो क्या रासा था? जब वो कहते हैं कि दुख है, दुख का कारण है कारण का निवारन है, निवारन का मार्ग है वो जो मार्ग है, उसको आठांगिक मार्ग बोलते हैं उसको बोलते हैं, आश्टांगिक मार्ग एट फोल्ड पास, या कुंडली जागरन या अर्थ कता, या जो हम बोलते हैं अर्थ कता, या जो कताएं हम बोलते हैं घरगर के जाके वो बोलते हैं, या जो अश्टवक्र बोलते हैं, अश्टवक्र मतलब है जहां आठ मोड आते हैं, आठ फुल्ड या आठ मोड या आठ वक्र आते हैं, वो आठ अंगो कमार्ग है, उसको तीन मार्गों में तीन चीजों के अंदर जोड़ा गया है सील, समाधी और प्रग्या सील, समाधी और पैया पैया और प्रग्या एक ही बात है पैया बोलते हैं पाली में प्रग्या बोलते हैं संस्कारित भासा में और सील बोलते हैं यहाँ पर और सील का मतलब है जो संसार वाला से है उससे सील बना हुआ है शील नहीं बोटे सील समाधी और पैया या प्रग्या तो सील समाधी प्रग्या सील समाधी प्रग्या को आठ भागों को उन्होंने तीन भागों में तोड़ा और तीन भागों में करके उन्होंने बताया कि कैसे कैसे व्यक्ति अगर करेगा और क्या क्या चीज आती है जिससे कि वो निबान को प्राप्त कर सकता है जिससे वो मोख को प्राप्ट कर सकता है जिससे वो अमरत पत को प्राप्ट कर सकता है और यही वो रास्ता है यही वो आठ नियमों का आठ अंगों वाला मार्ग है जिससे व्यक्ति अपने सारे दुखों से मुक्त होके निबान को प्राप्ट कर सकता है Salvation को प्राप्ट कर सकता है Kevallay को प्राप्ट कर सकता है Mokko को प्राप्ट कर सकता है Amrat को चक सकता है Amat Pad प्राप्ट कर सकता है और अचूत पद को भी यानि अचूत पद का मतलर है जिसको कोई छू ना सके जो सबसे उंचा हो उसको अचूत पत बोला हुआ है अचूतं बोला हुआ है वैसे अचूतं पतनंग या अचूतं ठानंग तो जो अचूत पत है संस्कायच भासा में उसको अचूत बोलते हैं यानि कि untouchable जो poison है और वही लोग बाद में untouchable हुए और यही वो रास्ता है जिसको उन्होंने कहा कि ये मध्यम मार्ग है और मध्यम मार्ग को बोला मज्जम मज्जम बोलते हैं या मज्जम मार्ग और जिन लोगों ने ये मज्जम मार्ग या मज्जम मार्ग अपनाया उन्ही को माजी बोलते हैं यानि बिहार के अंदर जितने भी माजी हैं वो मज्यम मग जो है या जो मज्यम मार्ग है जो मज्यम मार्ग है उसका पालन करने वाले लोग रहें बुद्ध के समय से इसलिए वो माजी रहें दसरत माजी का नाम तो आप जानते होंगे वो मज्यम मारका यानि मज्यम मारका पालं करने वाला बहुत पुराना बुद्ध का अनुजाई रहा है इसमें वो सारे माजी है तो ये जो दुख पिर्तिपदा गामनी मारक है इन बहुत सारे नाम इसके चलते हैं और इस मार्गे चलते हुए भगवान बुद्ध ने जो पहला महाउपति दिया वो पूरी दुनिया में जगत में फेमस हो गया और वो जगत गुरु के नाम से आता है क्या है वो? सील, समाधी और रग्या तो सबसे पहले मज्जम मार्ग क्या है? बेसिकली जो मध्यम मार्ग है और मज्जम मार्ग है वो है क्या? मज्जम मार्ग और मध्यम मार्ग का मतलब है भगवान बुद्ध ने जो बताया और जो खोजा वो कहते हैं कि एक मार्ग जो ही लोग कहते हैं कि कोई चमतकारिक सक्ती नहीं है, ये काम जितना भी है बिना चमतकारिक सक्ती के हो रहा है, वो चमतकारिक सक्ती में यकिन नहीं करते हैं, मगर चुकि काम हो रहा है और चमतकारिक कोई करनी रहा है, इसलिए जो उन्होंने देखा और जाना, उसको उन्हो वाद उन्होंने कहा, कारण वाद कहा, डिपेंडेंट ओरिजनेशन कहा, कारण और परिणाम वाद कहा, ये उसके कारण होता है, एक चीज जुड़ती है या तूटती है, उससे दूफरी चीज बनती है या तूटती है, उससे तीसरी चीज बनती है या तूटती है माचिस की तिली जब आग लगाते हैं तो माचिस की तिली राक में बदल जाती है राक पेड़ों में चली जाती है पेड़ से पोधा बन जाती है पोधे से पेड़ बन जाती है पेड़ से पिर तना बन जाती है तनें से फिर वो तना काटते हैं तना काटके फिर वो माचिस कितरी दूबारा से बन जाती है यानि एक दूसरे से जुड़ी हुई है और बन रही है इसमे ना चमतकार है और ना ही ये कह सकते हैं सilde को कि ये मिना कार्ण के हो रही है ये जो हितुवा, जो कारणवा, जो dependent on origination या result, cause and effect जो इन्होंने बताया, वो मध्यम मार के नाम से famous हुआ, मध्यम मार का मतलब कोई ऐसा नहीं है, कि दो इधार है और दो इधार है और बीच में हमने कह दिया कि ये मध्यम मार के है, मध्यम मार का मतलब है, कि जो लोगों ने आती कहा कि कोई चमतकारिक सकती कहते हैं, कुछ लोगों ने कहा कि इसका region पता नहीं है, कैसे होता है, कैसे नहीं होता है, उस मार के बीच का मार निकल कलाए, और आज तक भी दुनिया वर के scientist उनकी बात के आधार पे चलते हुए, उनका जो अभी धम है, जो उन्होंने mind का और body का relation बताया, उसके आधार पे चलते हुए, जो artificial intelligence से उस पे काम करते हैं, इसी मार को अरिये अठंगिक मार बोलते हैं, यानि कि सुरेष्ट आठंगो वाला मार बोलते हैं, इसी को अठकता बोलते हैं, इसी को अठमी बोलते हैं, क्योंकि आठ दिन तक इसका पाठ कराते हैं, और इसी को अठ गाता बोलते हैं, जहां भी आठ गाता के नाम से आता है, और इसी को अठमी बोलते हैं, और इसी को अठमी बोलते हैं, और इसी लिए भारत में हर महिने के जो दोनों अठमी हैं, वो सारी सारी लोग उपुरसत में और उस दिन खास तोर से बुद्विह क्या आते हैं? बहुत ज़्यादा ये प्रमुख है, बहुत ज़्यादा फेमस है, बहुत ज़्यादा माना ज़्यादा है. क्या है ये मार्क? सबसे पहले आता है इसमें सील समाधी, पैयां के अंदर सील आते हैं. SIL किसको कहते हैं SIL कहते हैं SIDA 4 को आच्रा को जो हम mortality अपनाते हैं तो SIL के अंदर जो हम काम करते हैं यानि कि जो बोलते हैं जो सोचते हैं और जो हम करते हैं वो काम हमारा ऐसा होना चाहिए जो सम्यक हो आखोरों कि भगवान बुद्ध ने आठों अंगों के अंदर सम्यक लगाया हुआ है, सम्यक क्या मतलब सही, जैसे चाकू अगर होगा घर के अंदर, तो उसका एक इस्तमाल है किसी का पेट फाड़ना और एक इस्तमाल है तर्बूच का पेट फाड़ना, सम्यक है, सही है, राइट है, और किसी का पेट फाड़ना ये असम्यक है ये रौंग है और ये पाप है इसलिए भगवान बुद्ध ने कहा है कि हर जो ग्यान है जो सारी विज्जा है सारी एजूकेशन है उसके दो मिनी होता है हमेंसा एक होता है सम्यक और एक होता है असम्यक एक होता है सम्मा और एक होता है असम्मा यानि यहां सम्म करने के लिए कहता है उसको seal कहते है जो मन वचन और करम के अंदर माइंड के अंदर और जो आपकी speech के अंदर और जो आपके वर्क है उसके अंदर जो सही काम सब लोगों के लिए होता है उसको seal बोलते है तो यहाँ और एक बेकार की फिजूल की जो भकवास है वो नहीं करनी है यानि के हर एक मनुस्य को इतने भी प्रत्वीबे मनुस्य हैं उनको चार बातें नहीं करनी है छूंट नहीं बोलना है जूंट का जो वीडियो है बहुत बड़ा मैंने बनाये हुआ है वो आप देख लें जो जिसमें मुसा वादा वेर बनी करके सील है उसमें सारा विस्तार से बताया गया है एक उसमें भकवास और जो कटू बचन हो नहीं करने है एक भकवास नहीं करने है और एक चुगली नहीं करनी है यह चार बातें आती है वचन से यानि कि मुँसे यह चार बातें आपने नहीं करनी है यह आता है सम्मा वाचा राइट स्पीच में फिर आता है सम्मा कमनतंग या सम्मय कर्म या राइट कंड़क्ट जो conduct है आपका वो बुलकुल right होना चाहिए, जो कर्म है आपका, क्योंकि अब इता आप मुह से बोले हैं, अब हाथ पेरहूसे और सरीर से करना है, काम तो उसको कममतंग बोलते हैं, समय कर्म बोलते हैं, कर्मा भी बोल सकते हैं, तो right conduct क्या है, जो आपका conduct है, कहते है, वेबचार नहीं करना है, चोरी नहीं करनी है, नसा नहीं करना है, ये पांच सील में से चार सील पहले ही मैं बता चुका हूँ, आप देख लें, एक ए घंटे का, आदा आदा घंटे का मैंने बहुत अच्छी तरह से बताया हुआ है, वो सब अटेज है यानि कि ये आपके सही काम में आते हैं, कि आपने ये काम नहीं करना है, इन काम को करेंगे तो सम्यक कम हो जाएंगे, फिर आपके पाप नहीं जाएंगे, फिर दुख आपके पास आएगा फिर आता है सम्मा आजिवयो जो सम्मा आजिवो है सम्मा आजिवो का मतलब है Right-Livelihood यानि कि सम्मेक आजिवी को आजिवी का जो हम खाने के लिए कमाते हैं और काम करते हैं वो हमारा सम्मेक को सही होना चाहिए अब कोई व्यक्ति कहे कि मैं अपने घर का पालन करता हूँ और मैं पैसा कहीं से कमा के लाँँ मेरी तो जुम्मादारी है ऐसा नहीं है अगर आप वो सही तरह से कमाएंगे नहीं सही तरह के से नहीं कमा के लाएंगे तो वो पैसा आपके परिवार को पालने की बजाए खतम कर देगा उस समय पांच चीज़ों के लिए मना किया है अभी तो वो बढ़ गई है पांच चीज़ें कौन-कौन सी है हत्यारों का वैपार है जो प्राणियों को मारने के लिए हत्यारों का वैपार करता है सबजी काटने के लिए चाकू का करे वो बैपार में नहीं आता खराम में अगर जानवर का जो नयार है जो भोजन का काटने के लिए गंडासा है या फसल काटने के लिए जो गंडासा है या जो खुर्पी है या जो जो भी चीज़ है दनाती है वो अहत्यारों में नहीं आती क्योंकि वो सम्मेक उसका इस्तमाल है मगर अगर प्राणी को मानने के लिए जैसे तीर है उस सम्मेक इसाब से या तलवार है या कोई ऐसा चीज बनाई या आपने जिससे जानवार या कोई मनुस्स से माना जाए या कोई बड़ा चाकू तो वो अवैद है यानि कि वो सम्मेक आजी भी का में नहीं आता उसका आपको नुपसान होगा दूसरा आता है प्राणीों का व्यापार यानि प्राणीों का व्यापार नहीं करना है आपने गुलाम नहीं खेदने हैं गुलाम बेचने नहीं है, आपने कोई जानवर को नहीं बेचना है, आपने अपने घरवानों को कहीं कोई मजदूरी की ऐसे नहीं रखना है, जैसे बेचतिया हो, या उनको कहीं आप फसा के चले आए, या गुलाम बना के चले आए, तो प्राणी को किसी तरह से बैपार नही प्राणी का खहितना बेचना है एक है मंस का वैपार, मास का वैपार यानि मास का वैपार भी नहीं करना है आपने किसी जानवर को ना पालना है ना उसे काटना है और ना उसे पालने के लिए काटिंग लिए बेचना है मास का वैपार नहीं करना है एक है मद का वैपार यानि नसे की किसी चीज को ना उगाना है ना पैदा करना है ना खेदना है ना बेचना है ना ही उसकी मज़ूरी करना है ना ही उसमें जाना है कोई इन्वॉल्मेंट नसे के किसी काम में नहीं करना है एक है विसका वयपार यानि कि विस मनुस्य को प्राणि को मारता है ऐसे किसी वयपार को नहीं करना है ना इसको होने देना है ये 5 वयपार उस समय बढ़े थे अभी तो बढ़ गए हैं अभी तो जैसे टीवी रेडियो पर जूट बोलने का को हैं आप कितना जूट बोलते हैं टीवी रोड पे तो आज की समय में ये जो टीवी है, टेलिविजन है, जो रेडियो है, ये ब्रोडकास्टिंग है, ये जितना जूटा ब्यापार करते हैं, ये जूटी इंफॉर्मिशन चलाते हैं, ये ब्यापार समय का आज भी यो नहीं है, ए आप उसको दवाब में पैसा दे के मजबूरी में खरिद लें, या जहां उसने अपना मत डाला है, उस मत को बाद में अपने हिस्से के लिए मोल लें, या अपने हिसाब से जो मत अधिकार यूज करके जिसको आपने बनाया है, उसको आप अपनी तरफ कर लें, वो पूरी आज भी के नहीं है, जो लोग मिलावट का ब्यापार कर रहे हैं, उनके बच्चे भी टेडे मेडे पैदा होते हैं, नसीले और सरावी पैदा होते हैं एक है आज के समय में जुए का ब्यापार, पहले ये जुआ घर कैश्रों नहीं हुआ करते थे थोड़ा बाद जुवा कही नाम मात का होता था तो ब्यापार नहीं होता था अभी तो बाकादा लोग जुवा का घर बना-बनाकर कैशिरों बना-बनाकर लाटरी का घर बना-बनाकर या जो सैंसेक्स है उसका बनाकर ब्यापार करने हैं ये बल्कुल सम्माधी में आता है सम्मा वययमो और सम्मा सती कोसिस करनी है, right effort करना है सम्म्यक समाधी के लिए तो करना क्या है आपने बैठ गए आप और बैठने के बाद में आपने कहा कि मैं क्या वियायाम करूँ कौन सा वियायाम करूँ कौन से एकसाइज करूँ क्योंकि इसमें effort करना है तो यहाँ effort सरीर का नहीं करना है यहाँ effort जो करना है वो mind का करना है मन का करना है कैसे करना है आपके मन में जितने बुरे विचार विक्सित हो चुके हैं सबसे पहले तो वो आपको निकालने हैं फिर वो निकालके आपने दरवाजा बंद करना है कि अब वो बुरे विचार नहीं आने चाहिए फिर जितने आपके सही विचार हैं जो जैसने अच्छे विचार हैं उनको रोकना है और सही विचारों को निकालना है और जो सही विचार आपके हैं उनको बढ़ाना है और जो सही विचार नहीं है आपके पास वो पैदा करने है यानि कि जो आपका बुरे विचार मन में है बुरे मन में सबसे पहले तो वो निकालने है उनकी सफाई करनी है फिर वो दरवाजा बंद करना है उनको आने नहीं देना है उसके बाद आपके सही विचार है जो सही चीजे आपके मन में जो अच्छी है जो अच्छा हैना है उनको आपने बढ़ाना है और जो नहीं है उनको पैदा करना है ये है सम्मक वायाम या सम्मा वायामो तो सม्मा वायामो या सम्मा वायाम या राइट एफ़र्ट इसी बात का है और ये बड़ा मुस्किल काम है क्योंकि जब समाधी में आदमी बैठता है तो समाधी में उसको ख्याल आता है तो वो सम्मक की बजाए असम्मक वायामों में चला जाता है असम्मक वायामों में चला जाता है वो क्रोध में, सुरा में, सुंदरी में, कामवासना में, चोरी में, डकेती में उसके मन में यही घूमता रहता है उसको निकालनी के बजाए और बढ़ा लेता है तो ये फिर सम्यक नहीं होगा असम्यक हो जाएगा इसलिए जो effort है जो mind करना है वो करना है कि आपके मन से जितने बुरी चीज़े हैं वो सब निकालनी है अच्छी रोकनी है फिर समाधी में आता है सम्मा सती सम्मा सती एक कमाल की चीज़े है क्योंकि सारा जो भगवान बुद्ध का जितनी सिक्षा है वो सती सब्द पर रुकी हुई है महा सती पठाना आप जानते होंगे और जो सती सावित्रियां होती है जो सती ओरते होती है और सती जगे जगे सती की देवी और सती का मंदर मिलता है और जगे जगे सती मान लोग मिलते हैं और बलकर सती से ही जो सब्द बना हुआ है वो सितारा बना हुआ है और सितारा से ही तारा देवी बनी हुई है और सतारा नाम की एक जगे भी महाराष्ट के अंदर है यानि ये सती, सतारा, इस्मरती ये इतने पिरमुक नाम रहे हैं ये सब सती से बने हुए सती क्या क्या मतलब है सती का मतलब आज तो इस्मरती बोलते हैं यादगार बोलते हैं यादगार नहीं है या सम्मासती या सम्माइस्मरती या Right Awakening Right Awakening का मतलब है Right Mindfulness यानि कि आपकी सही जागरती, सही जागरण, सही जागना, सही देखना ये है सम्मासती इसको कैसे देखेंगे? इसको जानने के लिए ये चार पितार की होती है एक तो होती है आना-पाना सती आना पाना सती के अंदर पेसिकली पहले ये समझाएं कि सती है क्या सती जो होती है वो बोलते हैं कि जो काम हम कर रहे हैं और जो हमारे सेंसिस में आ रहा है जैसे हम कोई सीन देख रहे हैं सामने एक सीन चला है पिच्चर के अंदर उस पिचर के अंदर किसने किसी को चाकू मारा तो चाकू मानने का हमने सीन देखा चाकू मानने का हिंसा का सीन हमने देखा हिंसा के सीन में हमें ये देखना है कि ये जो काम हुआ है हमारे मन पे किस परकार प्रभाब डाला है पाप का या पुन्य का या हमने कहीं पे देखा कि कोई व्यक्ती हमसे रिस्वत मांग रहा है या हम किसी को रिस्वत देख रहे हैं तो उसमें हमें ये देखना है कि पाप कितना हो रहा है और पुन्य कितना हो रहा है हमारे मन को कितना पता चल रहा है या हम कोई ऐसा काम कर रहे हैं पिने का नसा करने का या हिंसा करने का तो अपने मन पर देखते हैं कि पाप कितना है और पुन्य कितना है अगर हम ये जानगारी रखते हैं कि जो काम हम कर रहे हैं उसे पाप कितना आ रहा है पुन्य कितना आ रहा है तो इसको सती बोलते हैं यानि कि हम जागरूख हैं अवेक जैसे हम कोई गलत काम करते हैं, वैसे हमारा सांस Abnormal हो जाता है, उपर नीचे होता है, इसको बोलते हैं आना पाना सती, यानि कि सांस के आने जाने की गती में Change तो नहीं हुआ है, दूसरा देखते हैं काया गत सती, यानि कि हमारे सरीर पर क्या फरक पड़ा है, कोई काम हमने कि या सामने किया अच्छा या बुरा तो हमारे सरी को देखते हैं कि क्या फरक पड़ रहा है सरीर शान्त है या कुछ बदल गया अच्छा लग रहा है या खराब लग रहा है एक होता है वेदना नूसती वेदनानु सती का मतलब है कि जब हम कोई अच्छा या गलत काम कर रहे हैं तो हम चेक करते हैं कि हमारे सरी में जो वेदनाएं उठ रही हैं वो खुशी की आ रही है या दुख की आ रही है या डर की आ रही है या चिंता की आ रही है, पैसी वेदनाय आ रही है, यह हम चेक करते हैं, और एक देखते हैं हम धम्मानु सती, धम्मानु सती का मतलब है, कि जो हमारे अंदर इससे में जो सरी में चला है, उसका धम कैसा है, गरम है, ठंडा है, गीला है, मोटा है, पतला है, यह सारी जो सतियां नहीं इसकी जानकारी ऐसे नहीं आती, ये आती है जब आप विपस्ना साध्मा में जाएंगे और बैठेंगे, थोड़ी को सब को आ जाती है, मगर विपस्ना साध्मा तो जहां मास्ट्री सीख जाते हैं, मास्ट्री करके जाते हैं, वहां तो आपको सब पता चल जाएगा, त तो हमारा साप जो छटा है वो आता है सम्मा समाधी, समाधी का कोई संस्काइट बढ़ नहीं है, समाधी पाली में भी समाधी है और संस्काइट भासा में समाधी है, यानि जो सम्ता में जो अधिष्टित रहता है, जो अधिठान करता है, जो सम्ता में रहता है, जो सम्ता को ध समाधी बेसिकली आज की भाहसा में कहा जाता है कि मन की एकागरता को समाधी कहते है मगर भगवान बुद्ने तो यहां सम्यक समाधी बोला है सम्मा समाधी बोला है तो मन की एकागरता खाली समाधी है मगर सम्यक नहीं है अगर कोई आदमी चोरी करने जाता है और चोरी करते करते वो एकागरता से अपने शिकार को देखता है तो वो सम्यक समादी नहीं है एकागरता तो है, समादी तो है मगर सम्यक नहीं है क्योंकि वो हानी पहुचाने वाली है तो सम्यक समादी कैसी होती है सम्यक समादी वो होती है जिसमें वो ये जानता है समता से कि जो मैं ये कर रहा हूँ वो बिल्कुर ठीक ठीक कर रहा हूँ किसी की हानी के लिए नहीं है और मैं उसको जानता हूँ और देख रहा हूँ यानि कि एकागरता होनी चाहिए, सही होनी चाहिए और समान रूप से होनी चाहिए, उसमें आपका कोई दुसक्रम इल्वाल्ब नहीं होना चाहिए समाधी में आप बैठ गए और आप काम ख्राब करने के लिए बैठे हुए हैं पाप करने के लिए बैठे हुए हैं तो वो सम्मा समाधी नहीं है अगर सम्मा समादी होगी तो वो आपको दुखों से मुक्ति दलाएगी और अगर सम्मा समादी होगी तो वो आपके दुखों को बढ़ा देगी आपके सुक्ष खतम कर देगी इसकी यह सम्मा और सम्मादी सब्स बोले हुए है तो ये जो आपने सम्यक समादी यानि right meritification था ये इसकी खास बात है फिर आता है right resolve यानि सम्मा संकपो सम्यक संकल्प सम्मा संकपो या सम्यक संकल्प right resolve काम, कोद, लाव, राग, देश और महमूर्टा काम, कोद, राग, लोव, देश और महमूर्टा अगर ये पाँच चीजों को जो छोड़ देता है वो संकल्प ना करें मन में यानि कि समादी में बैठ गया और समादी में बैठने के बाद मैं वो संकल्प ले रहा है क्या संकल्प ले रहा है, मन में resolve कर रहा है क्या संकल्प है उसके, मैं क्रोध नहीं करूँगा मैं कोई राग नहीं करूँगा मैं कोई देश नहीं करूँगा मैं कोई मोह मूरता नहीं करूँगा मैं कोई लोग नहीं करूँगा और मैं इनसे रहित रहूँगा इनसे मैं इंवल्व नहीं हूँगा ना मन से ना वचन से ना करम से तो ये संकल्ब अच्छा है और अगर संकल्ब बैठके समाधी में ये करे वहाँ मुझे चोरी करनी है वहाँ ड़केदी डालनी है वहाँ मुझे खाने का समान मिलाना है वहाँ मुझे दूद में पानी मिलाना है वहाँ मुझे कमिशन लेना है वहाँ मुझे ये जमीन बेचनी सडके मरेगा। आपको व्यूज का पता चल जाए कि ये सामने जो चल रहा है वो चीज कैसी है कैसी नहीं है यानि आपको देखके पता चल जाना चाहिए कि ये पाप में है या पुर्णे में है इसमें पाप हो रहा है या पुर्णे में हो रहा है ये दर्ष्टी का आपको पता चल जाना चाह किसे को देखना यहाँ संवयक दर्षटी नहीं है चो महसूस करना यह संवयक दर्षठी ऑच कहने इसके तीन पार्ट है, तीन पार्ट agnhal प्रग्या का पार्थ OC प्रग्या तीन प्रिकार की होती है एक होती है सोत मैं यानि सुरत मैं कर गया यानि प्रग्या को बोलते हैं समझ और सुरत मैं का मतलब है कि आपने कहीं पड़ा किसी सोत से आई हुई है कहीं सुन के आई हुई है किसी सोत से आई हुई है जो जानकारी उसको बोलते हैं वो कorter में शुर्ड पर सिनल्य वाले वाले थरेंसुन पष्ट करना डिया उपैसले पूंड सो उन्दूराइं you एक्षाTC Communist कर दिया उसका भूंत और उन्दूरांगा त्वह बैसे और उसक्क अनमें टेली वे पिर आप उसको चिंतन में प्रग्या में बदलोगे, चिंतन में प्रग्या क्या होती है, कि आप उसको अनिलेसिस करोगे, किसी को फोन करके पूछोगे, पहली वाली जानकारी है उसको देखोगे, किताब में क्या पढ़ा है उसको देखोगे, यह देखोगे कि टीवी वाला क क्या बोलने कारण हो सकता है क्या रिजन है, ये सचा है या जूटा है इसकी पहले बात हैं सच थी या नहीं थी या अभी जो बात बोली है वो सच है या नहीं है वो सारा एनिलेसिस करोगे उस पर सब्टेक चिंतन करोगे पचास लोगों से पूछोगे, सब की हिष्टी जानोगे चिंतन में ही प्रग्या आपको बताएगी कि ये चीज ठीक है या खराब है जो टीवी वाले ने बोली है मगर चिंतन में ही प्रग्या भी जूटी हो सकती है आपको पचास आदमी कह सकते हैं कि टीवी वाले ने जो बुलाए वो ठीक है आपको अख़वार कह सकता है टीवी वाले ने बुलाए वो ठीक है अख़वार भी मिला हुआ हो सकता है आप किसी पड़ोसी से पूछो तो पड़ोसी भी हो सकता है कि टीवी वाले का साथ ही रहा हो और वो उसी विचारधरा को वो भी कहँए ठीक है तो आपने फिर जो आखरी है जिसको भाव में प्रईयां बोलते हैं भाव में प्रग्यां बोलते हैं वो सबसे जदہ important है आपने ये देखना है अपने सरीर पे कि इसकी खबर का हमारे देश पे और हमारे सरीर पर हमारे मन पर क्या परभावपर है आपका मन बता देगा कि यह जोट बोला है या सच बोला है या यह खराब है या उसको बोलते हैं भाव में प्रग्या तो यह जो भाव में प्रग्या है यह है बिसिकली सम्मा दिट्टी सम्मा दिश्टी इस अनुभव से हमें पता चलता है सरीर के अनुभव से और किसी व्यक्षी को देखके बच्चा हस पड़ता है वो जानता है उसकी भाव में ही जो प्रग्या है वो काम करती है उसे पता है कि ये जो बोला है उसके बोलने की वाइबरेसन उसके लिए अच्छी है या खराव है कोई करकस आवाज में बोलता है तो बच्चा रो पड़ता है कोई मीठी आवाज में बोलता है तो बच्चा खुश होके उसके पास चला जाता है उसका भाव बता देता है उसका एक्स्प्रियंस बता देता है उसका मन बता देता है कि ये ठीक है या ये खराब है इसने सबसे महकूर इसके अंदर है सम्मा दिठ्थी और सम्मा दिठ्थी में भी जो सबसे इंप्रोटेंट है वो है भाव मही प्रग्या यानि जो आपने experience से अपनी जानकारी से जो समझ है जो आपने अनुभब की है जो आपके अनुभब पर खरी उतरी है वो वाली प्रग्या ये जो आठ मार्ग है ये जो आठ चीजे है ये आपको निबान की पत्तक भी ले जाता है ये सुख प्राप करने का मार्ग है दुखों को दूर करने का मार्ग है ये मार्ग दुख से आरम होता है कि दुख क्या है इसका कारण क्या है निवारन क्या है और उसके दुख का निवारन का मार्क क्या है और मार्क पे चलते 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 आपको मुख प्राफ हो जाता है अमर्टत्व प्राफ हो जाता है आपके दुख चले जाते हैं आपको सुख आ जाता है इसलिए ये जो मार्ग है ये सारे जितना भी भगवान बुद्ध की जो थोरी है या मिवान सा है या जो परियत्ती है या जो पत्टी-पत्ती है या जो पैक्टिकल है या जो इवन मैं जो इन्होंने इकटा किया है ये मार्ग सारा उनको बताता है ये मार्ग उन्होंने वहाँ बताया रास्ता उसके बाद उन्हों वहाँ पर छे आरत हो गे वो भी आरत हो गे और भी वहाँ पर आये उन्होंने सीखा वहाँ पर साथा बन गया यानि साथ लोगों का गुरुप बन गया 60 लोग पिर वहाँ से संग बन गे उनका चला और उसके बाद उन्होंने पूरी दुनिया में धमको फिलाना सुरू किया भगवान बुद्ध 45 साल तक यही बात को अलग लग तरीके से समझाते रहे सील समाधी पईया इसमें जो परियती है और जो पटी-पटी है उसमें थोड़ा सा अंतर है जब किताब में पढ़ाते हैं आपको तो किताब में सबसे पहले आपको पढ़ाते हैं और जब पटी-पटी यानि कि जब आपको सिखाते हैं तो सिखाने सबसे पहले आपको वाचा कमंतंग आजीवी को वायामो सती समाधी संकपो और दिप्ठी यानि के सीख पढ़ाने में और सिखाने में थोड़ा सा करम बदल जाता है भगवान बुद्ध चुंकि इसको बताते भी थे और पढ़ाते भी थे इसलिए और ये जो अटसील जो मार्ग है जो ये अटंग मार्ग है जो सील समाधी का मार्ग है ये जो अटंगिक मार्ग है या जो अट वक्र है या एटफोल्ड पात है इसकी खास बात है कि इसे दस बिमारियां पूरी जड़ से खतम हो जाती है दस बिमारी हिंसा, चोरी, वैबचार, जूँट, चुगली, कटू या कटोर वचन, बकवास, लोग और क्रोध ये दस बुराईयां हमेशा के लिए खतम हो जाती हैं ये जो दस अंग हैं, दसानन हैं, ये हमेशा के लिए मारे जाते हैं, खतम हो जाते हैं जो आठ हंगों का मार्ग है, ये पूरी दुनिया में बड़ा फेमस है, जो भी आपको पढ़ाएगा, यही पढ़ाएगा धमचक पवतन की आपको बहुत-बहुत बधाईयां हैं, मंगल कामना हैं आप धमचक पवतन वारे दिन अपने जितने भी गुरू हैं, जितने भी आपके टीचर हैं, उन सबको बढ़ाई दें, चाहिए वो किसी भी परिकार के आपके गुरू हैं, अगर वो सम्म्यक हैं और अच्छे हैं तो उनको बधाईयां दें, और भगवान बुद्ध के जितने भिकुणू हैं और जितने भिकुणू हैं, उन सबके फोटो गरा लगाएं, उनके वाटसप पे भेजएं, उनको धन्यवाद दें, कि अब आप पढ़ाते हैं, जीवना आपने लगाया है, इससे हम आपका अभार बहुत बहुत मंगल कामना हैं, जगद गुरु भगवान बुद्ध उस दिन दमचक पवन पे जो गुरु पूर्णमा हैं उस दिन पूरे देश में, पूरी दुनिया में उनका स्वागत सतकार होता है, आप भी करें, उपोसत रखें उस दिन लोग उपोसत भी रखते हैं, धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आग को छूट है ये सभी copyright free हैं आप अपने facebook पे अपने page पे अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप youtube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है उन्हीं की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ वितना राइट हैस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है गच्छामे संघंशरनं गच्छामे उतंशरनं गच्छामे संघंशरनं गच्छामे संघंशरनं गच्छामे उतंशरनं गच्छामे संघंशरनं गच्छामे संघंशरनं गच्छामे संघंशर